तो अब देखा जाता है तो इनमें बहुत ज्यादा करने जा रहे हैं तो डेंसिटी का मतलब होता है आपका मास अकून वह को में बॉलिईंट आपका महईं धेखा जो मास होता है उसमें पूर।ि प्लस आपका जो स्वित है दोनों का नियुक्ट रहता है और भॉलिव उन दोनों क न стр Mmm यहां जो आफ्क का वॉलियू के आने वाला है बहुत ज्यादाए क premi होता है क्यों कि रीजन क्या है कि मास में आपका और का इतना ज्याद़ नहीं होता लेकिन उसका कहापी ज्यादा लेकिन पार्टीकल की जब बात करते हैं तोषल नुद्द में सेम आपका mass upon volume होता है बर particle density को आप true density गोलते हो उसमें केवल आपका pore space जो है वो include नहीं होता केवल soil का ही weight होता है और upon volume जो है वो भी आपके soil का होता है so that आपका क्या होगा कि उसमें से pore space जो pore space है वो आपका निकल जाएगा तो उसके बाद आपका जो value आने वाली है वो ज्यादा आएगी इसलिए आपके particle density होती है वो आपकी हमेशा bulk density से ज्यादा होती है so guys definition की बात करूं तो आपका bulk density is defined as the dry weight of soil per unit volume and bulk density consider the both solid and pore space but particle density consider only the mineral solid that's why particle density को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर आपका only and only कि यह जो ऐसी है जो true density है कहीं न कहीं इसमें हमारा soil का weight include रहता है आपके soil का ही volume include रहता है उसमें आपके pore space का weight volume include नहीं होता and through example you can see here कि आपका जो इसमें image में आपको शो हो रहा है कि कि बल्क density के अंदर आपका क्या है उसके अंदर pore space include है लेकिन नीचे जो इसके अंदर एधर वाली अगर हम solid density की बात करें आप particle density की बात करें तो उसमें आपका solid portion include है यहाँ से आपको समझ में आ गया हो ओकी गाइस थैंक यू मिलते हैं नेक्स नोपी के साथ थैंक यू थैंक यू जो मुच